जय हिंद दोस्तों, आज की इस photoshop की क्लास में हम सीखेंगे कि किस तरीके से एडवांस liquify टूल का यूज़ करके हम यहाँ पे पिक्चर के एक्सप्रेशन को कैसे चेंज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है फ़िल्टर में, यहाँ ऑप्शन आएगा आपके पास liquify, यहाँ पे जाके आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे तो इस तरीके का आपके सामने एक पैनल आएगा और आप देखेंगे कि यहाँ पे कुछ इस तरीके का आपको एक circle type, oval type shape दिख रहा है जो कि पूरे face को कवर कर रहा है। वैसे ही अगर आप जाएंगे इसके आईज में तो आप देखेंगे यहाँ पे भी आपको ये इस तरीके के डॉट्स दिखाई देंगे, nose में भी आपको दिखाई देंगे एंड लिप्स में भी आपको दिखाई देंगे, यानी कि इस जगह पे हम इजीली इसे चेंज कर सकते हैं। तो चलिए हम कुछ चेंज करके देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे कुछ आपको यहाँ पे इस तरीके के ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे लिखा है आई साइज लिखा हुआ है, आई की हाइट, विड्थ, उसका अगर हम टिल्ट करना चाहते हैं इसे, तो ये सारे ऑप्शन यहाँ पे बहुत सारे दे रखे हैं। तो एक एक करके हम देख लेते हैं किस तरीके से ये वर्क करता है। तो जैसे कि यहाँ पे आई का साइज़ है, तो आप देखेंगे यहाँ पे जो आईज़ है, मान लीजिए हमने क्लिक किया है कोई पिक्चर, उसके आई का जो साइज़ है वो थोड़ा कम है, तो आप यहाँ पे जाके इसको इस तरीके से बढ़ा भी सकते हैं। तो देखिए आप सिर्फ ये आई के जो आपका पिक्चर का जो आईज़ है उसी पे ही ये वर्क कर रहा है। मैं इधर भी कर लेता हूँ, तो देखिए यहाँ पे जो इसका आईज़ का जो साइज़ है वो बढ़ चुका है। उसके बाद उसका विड्थ आप चाहें तो और ज़्यादा कम या ज़्यादा कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। देखिए यहाँ पे काफ़ी कुछ मैं चेंज कर पा रहा हूँ यहाँ पे इजीली। उसके बाद आप टिल्ट करना चाहते हैं तो आप टिल्ट कर सकते हैं, वैसे अभी ज़रूरत नहीं है, लेकिन कभी-कभी हम ऐसे पोस्टर बनाते हैं लाइक हॉरर पोस्टर, तो हमें ये यूज़ करना होता है, तो अभी तो मुझे फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है। उसके बाद मैं यहाँ पे जाके इसके स्माइल को यहाँ पे कम या ज़्यादा भी कर सकता हूँ। देखिए ये इस तरीके से स्माइल कर रहे हैं। आप चाहो तो इसे सैड अगर आपको लग रहा है पिक्चर बनाना है तो ईजीली हम इसे बना भी सकते हैं। वैसे हैप्पी ही काफ़ी अच्छा रहता है, हंसता हुआ चेहरा ज़्यादा अच्छा रहता है, तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। उसके बाद आप यहाँ पे आई के जो डिस्टेंस है उसको भी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, यानी कि आप पिक्चर को अपने हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हैं। यानी यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप एक एक करके इसे चेक कर लीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से ये वर्क करता है। तो काफ़ी सिंपल है। सो, इस तरीके से हम एडवांस liquify टूल का यूज़ करके अपने पिक्चर को और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्लास में।